B A3rd Year का पहला प्रश्न पत्र आइडियोलॉजी के चैप्टर सेकेंड से मैं कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आई हूँ, जो परीक्षा के उद्देश्य से बहुत ही उपयोगी और महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं। सेकेंड चैप्टर राजनीतिक विकास, आधुनिकीकरण, राजनीतिक संस्कृति से कुछ क्वेश्चंस हैं जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये अक्सर पूछे ही जाते हैं, रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं। तो हमारे चैनल को अगर आप subscribe नहीं किए हैं तो subscribe कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि परीक्षा का समय बहुत ही नज़दीक हो गया है और अच्छे से अच्छे तैयारी कर सकें। तो चलिए हम क्वेश्चन को देखते हैं। प्रश्न नंबर पहला कह रहा है, एस्पेक्ट्स ऑफ पॉलिटिकल डेवलपमेंट किसकी रचना है? इस तरीके के क्वेश्चंस बन के बहुत ही आते हैं क्योंकि पुस्तक का नाम ये साइंटिस्ट से रिलेटेड हमेशा पूछा जाता है। Option A Lucian Pye, B Almond और Powell, C S P Verma, D Hagen. तो राइट आंसर होगा A Lucian Pye. Second question, Lucian Pye ने राजनीतिक विकास से संबंधित कितने लक्षण बताए हैं? लुसियन पाई ने राजनीतिक विकास से संबंधित कितने लक्षण बताए हैं? तो पहला दिया है ए तीन, दूसरा बी चार, सी छः, डी दो। इसका राइट आंसर ए होगा, तीन प्रकार के लक्षण बताए हैं। नेक्स्ट हमारा तीसरा क्वेश्चन कह रहा है, समानता, क्षमता और विभेदीकरण को राजनीतिक विकास का तीन चरण किसने बताया है? A option Lucian Pye, B Diamond, Almond और पावेल सी का है, डी ऑप्शन आइगनस्टेड। तो इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा ए लुसियन पाई। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि राजनीतिक विकास की चार प्रमुख विशेषताएं किसने बताई? चार प्रमुख विशेषताएं किसने बताई? Option A Lucian Pye, option B Almond और पावेल, सी हैगन, डी डोड। तो हमारा फोर्थ नंबर क्वेश्चन का आंसर होगा डोड, डी।
क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है, आमंड और पावेल ने राजनीतिक विकास की कितनी विशेषताओं को प्रमुख माना है? कितनी विशेषताओं को प्रमुख माना है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हर बार पूछा ही जाता है। इसका राइट आंसर हम देखते हैं, ऑप्शन ए में दिया है सिक्स, बी में फोर, सी में टू, डी में थ्री दिया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, अर्थात तीन। आमंड और पावेल ने राजनीतिक विकास की तीन विशेषताएं माना। प्रश्न नंबर छः कह रहा है, आमंड और पावेल ने राजनीतिक विकास की दूसरी विशेषता किसे माना है? दूसरी विशेषता किसे माना है? पहला में दिया है उपव्यवस्था की स्वायत्तता, बी में लौकीकरण, सी में भूमिका विभिन्नीकरण और डी में क्षमता। तो सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा सी, भूमिका विभिन्नीकरण। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ कह रहा है कि लौकीकरण का सही रूप में किससे संबंधित है? तो लौकीकरण सही रूप में किससे संबंधित है? इसका ऑप्शन धर्मनिरपेक्षता, बी दिया है संस्कृत, सी परंपरागत, डी राजनीतिक। तो सेवेंथ नंबर का क्वेश्चन का आंसर होगा बी संस्कृत। लौकीकरण का सही रूप संस्कृत से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर आठवां कह रहा है, राजनीतिक विकास के तीन चरण या अवस्थाएं किसने बताई? तो राजनीतिक विकास के तीन चरण या अवस्थाएं किसने बताई? Option A Huntington, option B Dodd, option C Hagen, D Lucian Pye. तो आठवां का राइट आंसर हो जाएगा A Huntington. Question number nine, stage of political development नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? देखिए दोस्तों, पुस्तक के नाम पूछे ही जाते हैं और पुस्तकों का नाम रट लेना है, क्योंकि ये चार पांच पुस्तकों का नाम पूछ लेता है। तो ऑप्शन में दे रहा है आर्गेंस्की, बी में दे रहा है डोड, सी में हैगन, डी में अल्फ्रेड डायमंड। तो नाइन क्वेश्चन का आंसर हमारा हो जाएगा आर्गेंस्की। आर्गेंस्की ने ही स्टेज ऑफ पॉलिटिकल डेवलपमेंट नामक पुस्तक लिखा था। हमारा क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है, आर्गेंस्की ने राजनीतिक विकास की कितनी अवस्थाएं मानी है? कितनी अवस्थाएं मानी है? Option A six, option B four, option C two, option D three. तो कितनी अवस्थाएं मानी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा बी, चार अवस्थाएं मानी है।
क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है political development and political decy नामक कृति किसकी है? तो हम देखते हैं ऑप्शन ए में दिया है Samuel P Huntington, B Arginsky, C Hagen और डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा A Samuel P Huntington. Question number twelfth देखेंगे, राजनीतिक आधुनिकीकरण को कई आयामों में किसने बांटा? किसने बांटा? तो राजनीतिक आधुनिकीकरण को कई आयामों में किसने बांटा? Option A Coleman, B Eisenstadt, C doctor S P Verma, D Coleman. तो हमारा बारहवां क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा C doctor S P Verma. Next question thirteen, किसने कहा कि आधुनिकीकरण आधुनिक समाज की स्थापना के उद्देश्य से मुक्त होती है? किसने कहा कि आधुनिकीकरण आधुनिक समाज की स्थापना के उद्देश्य से मुक्त होती है? ऑप्शन ए में Claude Welch, B Edward Shils, C Eisenstadt, D Coleman. तो थर्टीन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्लाड वेल्च। दोस्तों, इस तरीके की इम्पोर्टेंस क्वेश्चंस को पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। मैं इस तरीके के इम्पोर्टेंस क्वेश्चन लाती रहती हूँ और आप सभी लोगों को पता है कि इस बार सब्जेक्टिव अर्थात लिखने वाला परीक्षा नहीं हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा, इसलिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अधिक से अधिक तैयार कर लीजिए। तो चलिए हम फोर्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि एडवर्ड सील्स ने आधुनिकीकरण के कितने मॉडलों का उल्लेख किया है? तो एडवर्ड सील्स ने कितने मॉडलों का उल्लेख किया? ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी चार, option C six, option D five. तो फोर्टीन नंबर का हमारा राइट आंसर हो जाएगा ए, सॉरी ए नहीं होगा, फोर्टीन नंबर का हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी। इन्होंने एडवर्ड सील्स ने आधुनिकीकरण के पांच मॉडल बताए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन देखते हैं। कह रहा है एडवर्ड सील्स द्वारा बताया गया आधुनिकीकरण का पहला मॉडल कौन सा है? तो इनके पांच मॉडल हैं और पांच मॉडल में दो तीन मॉडल पूछता ही है, इसलिए इनके पांच मॉडल को रट लीजिए और परीक्षा में अवश्य रूप से आता है। तो हम ऑप्शन देखते हैं, परंपरागत वर्गतंत्र, दूसरा बी सर्वाधिकारी वर्गतंत्र, सी अभिभावकीय लोकतंत्र और डी राजनीतिक लोकतंत्र। तो फिफ्टीन क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि राजनीतिक लोकतंत्र। फिफ्टीन का हमारा डी राइट आंसर हो जाएगा, राजनीतिक लोकतंत्र, यही उनका पहला मॉडल है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखेंगे, कह रहा है कि एडवर्ड सील्स के अनुसार आधुनिकतम राज्य का दूसरा मॉडल कौन सा है। इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसको ध्यान से पढ़ना है। ऑप्शन ए दे रहा है राजनीतिक लोकतंत्र, बी अभिभावकीय लोकतंत्र, सी सर्वाधिकारी लोकतंत्र और डी परंपरागत। तो हमारा सिक्सटीन नंबर का राइट आंसर हो जाएगा अभिभावकीय लोकतंत्र। अब आता है क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, कह रहा है कि एडवर्ड सील्स के अनुसार आधुनिकीकरण का पांचवा मॉडल कौन सा है। पहला परंपरागत, बी सर्वाधिकारी, सी अभिभावकी और डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो सेवेंटीन नंबर का हमारा राइट आंसर हो जाएगा ए परंपरागत। क्वेश्चन नंबर एट्टीन देखते हैं, कह रहा है कि राजनीतिक संस्कृति को कार्य के प्रति अभिमुखीकरण किसने कहा। Option A Almond, B Easton, D Spiro, C Spiro, D Sidney Verma. तो हमारा एट्टीन नंबर का क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा A Almond. Question number nineteen कह रहा है राजनीतिक संस्कृति को राजनीतिक शैली किसने कहा। किसने राजनीतिक संस्कृति को राजनीतिक शैली कहा। तो option A Almond, option B Beer और option C Spiro, option D Easton. Nineteen number question का हमारा राइट आंसर हो जाएगा सी स्पिरो। हमारा ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन कह रहा है राजनीतिक संस्कृति को, देखिए यही क्वेश्चन है, अब इसी को दूसरे तरीके से एक दूसरा वैज्ञानिक कैसे बताते हैं ये इसमें पूछ रहा है कि राजनीतिक संस्कृति को पर्यावरण नाम से किसने संबोधित किया।
यहाँ राजनीतिक संस्कृति को राजनीतिक शैली से कह रहा है और यहाँ पर क्या कह रहा है, बीस नंबर क्वेश्चन को कह रहा है कि राजनीतिक संस्कृति को पर्यावरण नाम से, पर्यावरण नाम से किसने संबोधित किया? तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये हर बार पूछे जाते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन जो है ये हर बार बने, बनते हैं और इसको हम देखते हैं कि किसने कहा। ऑप्शन ए में दे रहा है आमंड, बी में बियर, सी स्पिरो और डी ईस्टन। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा Easton. Thank you for watching and हमारे चैनल को subscribe कीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस तरीके से इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस मैं आप लोग के लिए लाती रहूँगी। और भी किसी हिस्ट्री का या हिंदी का आपको क्वेश्चंस चाहिए तो कमेंट करके आप बता सकते हैं। धन्यवाद।